नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Ssc coaching center में स्वागत है। हम आपके लिए गणित के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आते हैं, जिससे कि आपका जो Exam है वो जल्दी से क्लियर हो जाए और आपकी अच्छे से जॉब मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि एक संख्या का 25% स्वयं में जोड़ा जाता है तो परिणाम 3025 हो जाता है, मूल संख्या ज्ञात करें। एक संख्या का कितना 25%, परसेंट का मतलब क्या होता है भाई, बट्टे में 100, तो 25 लिखूंगा, परसेंट का मतलब बट्टे में 100, 25 एकम 25, 25 चौके 100, एक बट्टे चार। तो नीचे वाली संख्या आपको मालूम है मूल होती है, नीचे वाली संख्या मूल होती है, नीचे में ऊपर जोड़ देंगे, जैसे 4 रुपए मेरा मूल है, 4 में एक जोड़ दूंगा 5 रुपए हो जाएगा, यानी कि 4 रुपए की चीज को मैं 5 रुपए में बेच रहा हूं, बिल्कुल उसी तरीके से, ठीक है। तो मूल संख्या हमको ज्ञात करनी थी, मूल संख्या का रेशियो में पता चल गया 4 है। अब देखना हमसे क्या बोला है कि परिणाम 3025 हो जाता है। क्या कह रहा है कि परिणाम 3025 हो जाता है, ठीक है, 3025 उसने बोला है। देखिए 3025 हो गया, यानी कि मूल मेरे पास कितना है 4, 4 में एक जोड़ दूंगा कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा, यानी कि 5 मेरा 3025 के बराबर है। लेकिन मुझे 4 का मान निकालना है, 5 का नहीं 4 का। तो देखिए 5 बराबर 3025 के, तो 1 बराबर कितने के, 1 बराबर 605 के। जब 1 बराबर 605 के, मूल निकालना है हमको 4 का मान, तो 4 बराबर कितने के, 4 का मूल पे 605 से कर दो, 4 का 5 में करेंगे 4 पंजे 20 का 0 कैरी का 2, 4 का 0 में करेंगे 0 रहेगा, जो कैरी का 2 था वही आ जाएगा, 6 चौके 24, यानी कि 2420 है आपका मूल। सी ऑप्शन बिल्कुल सही, 2420 आपका मूल है। कैसे निकाला, आपके पास जो रेट वाली वैल्यू उसको आपने सॉल्व किया एक बट्टे चार, यानी कि नीचे वाली संख्या मूल होती है, याद रखना, और नीचे में ऊपर जोड़ देंगे दोनों का टोटल हो जाएगा योग। जो परिणाम हमारे पास 3025 आया है वो दोनों को जोड़ करके आया, यानी कि 5 का परिणाम 3025 है। हमको चाहिए 4 का, तो 5 का 3025 तो 1 का 605, तो फिर 4 का 2420। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है, एक पाइप एक टंकी को दूसरे पाइप से 3 गुना अधिक तेजी से भर सकता है। यदि दोनों पाइप एक साथ टंकी को 36 मिनट में भर सकते हैं तो धीमा पाइप अकेले टंकी को कितने समय में भरेगा। दो पाइप हैं ए और बी, ये दोनों पाइप है आपके पास, ठीक है। कहा है उसने कि एक टंकी को दूसरे पाइप से 3 गुना अधिक तेजी से भर सकते हैं। एक टंकी को दूसरे पाइप से 3 गुना अधिक तेजी से भर सकते हैं, ठीक है। जबकि क्वेश्चन को एक पाइप एक टंकी को दूसरे पाइप से 3 गुना अधिक तेजी से, यानी कि दूसरा पाइप एक भरेगा तो जो पहला पाइप है वो 3 गुना अधिक तेजी से भर रहा है। भाई दूसरे पाइप से 3 गुना ले रहा है, दूसरे पाइप से 3 गुना, यानी कि दूसरा पाइप एक घंटे में 1 लीटर भरेगा तो आपका जो पहला वो एक घंटे में 3 लीटर भर देगा।
क्लियर है? अब उसने बोला है यदि दोनों पाइप एक साथ टंकी को 36 मिनट में भर रहे हैं, दोनों पाइप एक साथ, अगर मैं दोनों पाइपों का एक साथ निकालूंगा, ए आपका एक तीन लीटर भर रहा है एक साथ, ये एक भर रहा है, तो दोनों मिलकर के एक मिनट में चार भरेंगे। एक मिनट का टाइम हो या फिर एक घंटे का हो, भाई एक घंटे का टाइम है तो दोनों मिलकर एक घंटे में चार, अगर एक मिनट की बात है दोनों मिलकर एक मिनट में चार भरेंगे। और वो भर कितने में रहे? छत्तीस मिनट में भर रहे हैं। एक मिनट में चार भर रहे हैं तो उन्होंने छत्तीस मिनट में कितना भर दिया? एक सौ चौवालीस भर दिया। इसका मतलब टोटल काम मालूम हो गया वो एक सौ चौवालीस है। टंकी कितने की है? एक सौ चौवालीस लीटर की है। उसने फिर बोला है कि धीमा पाइप अकेले टंकी को कितने समय में भरेगा? धीमा वाला पाइप, धीमा वाला पाइप बी है जो कि एक भर रहा है, एक भर रहा है ना, तो एक से डिवाइड कर दो, यानी कि एक सौ चौवालीस ही आ जाएगा। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यदि ए अनुपाते बी बराबर तीन अनुपाते दो हो तो three A minus two B अनुपाते टू ए माइनस बी किसके बराबर है? ठीक है, देखिए three A minus two B अनुपाते टू ए माइनस बी बी किसके बराबर, जबकि ए का मान तीन है और बी का मान दो है, इतना मालूम है। तीन, ए का मान कितना भैया? ए का मान तीन, तो थ्री इंटू थ्री माइनस दो, बी का मान दो, दो गुने दो अनुपात दो, ए का मान कितना तीन, तो ए की जगह तीन माइनस बी का मान कितना है दो। ठीक है, तीन का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे नौ माइनस दो का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो चार अनुपात है, दो का तीन से करेंगे तो छह माइनस दो। ठीक है, नौ में से चार चला जाएगा पांच बचेगा, अनुपात है छह में से दो चला जाएगा चार बचेगा, पांच अनुपात चार, कुछ नहीं करना पड़ा बताए, उसमें कुछ भी करना पड़ा, पांच अनुपात चार, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, पांच अनुपात चार बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका तीन की पावर छह गुने पांच की पावर सात और दो की पावर पांच गुने तीन की पावर पांच का एच सी एफ पूछ रहा है, क्या है एच सी एफ। देखिए इस तरीके का क्वेश्चन जब आ जाए तो निकालना आसान तो है नहीं भाई, आप निकाल कैसे लोगे, इनका मल्टीप्लाई करोगे इतना बड़ा बड़ा, भाई पांच दो का मल्टीप्लाई पांच बार करोगे, तीन का पांच बार करोगे, पांच का सात बार करोगे, बहुत बड़ी बड़ी संख्या आ जाएंगी। ठीक है, तो देखिए आसान वाला तरीका चाहिए इसके लिए, कोई ट्रिकी मेथड। तो ट्रिकी मेथड ये, हमें ये देखना है सबसे पहले कि कौन सी संख्या रिपीट हुई है, कौन सी संख्या रिपीट हुई है। तीन रिपीट हुआ है, तीन यहां पे भी है और तीन यहां पे भी है, पांच और दो केवल एक बार है, तीन रिपीट हुआ है ना, तो मुझे तीन ले लेना है। ठीक है, तीन ले लिया। पावर कौन से में ऊपर कम है, यहां पे छह है, यहां पे पावर पांच, तीन तो मैंने ले लिया बेसिक।
जो पावर कम होगी उसे लेना है, पावर पांच कम है तो पांच लेना है, यानी कि तीन की पावर पांच बार गुना करना है। ठीक है, तीन का गुना पांच बार, तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन, पांच बार हो गया, एक दो तीन चार पांच। अब इनका मल्टीप्लाई कर दो, तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक का सत्ताईस, सत्ताईस त्रिक का इक्यासी, इक्यासी का मल्टीप्लाई तीन में करेंगे, ये हो जाएगा दो सौ तैतालीस। तो एच सी एफ क्या हो जाएगा, दो सौ तैतालीस हो जाएगा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही। अगर इसका एलसीएम पूछ लेता तो फिर कैसे करते, ये ध्यान रखना। अगर इनका एलसीएम पूछ लेता, एलसीएम पूछता तो जो रिपीट हुआ है उसको नहीं लेना। भाई तीन है, यहां पे भी है, यहां पे भी है, दो बार आया है ना, तो दो बार नहीं लेना, केवल एक ही बार लेना है। तीन को केवल एक ही बार, एक बार ले लिया। पावर दोनों में से कम वाली चाहिए, पांच। उसके बाद में फिर क्या है, पांच होगी पावर। उसके बाद दो है, दो ले लो पावर पांच। उसके बाद पांच है, पांच ले लो पावर सात। यही इनका एलसीएम है। ठीक है, यही इनका एलसीएम है। अगर पांच भी दो बार होता तो कम जो पावर थी उसे लेते, दो भी दो बार होता जो पावर कम थी उसे लेते, यानी कि यहां दो बार नहीं एक बार लेना है। और आसानी से समझ में आ गया एलसीएम और एचसीएफ अगर इस तरीके का क्वेश्चन हो तो। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि x plus one upon x बराबर दो तब x की पावर चार प्लस वन अपॉन एक्स की पावर चार का मान क्या। देखना, कभी भी अलजेब्रा का क्वेश्चन हो और यहां पे आपको दो दे दिया गया, यहां पे दो दे दिया गया, तो आपको हमेशा एक काम करना कि x इक्वल टू वन मान लेना है। x equal to one, x का मान आपको वन मान लेना है। अगर यहां पे कभी दो दिया गया, हो सकता है कभी कभी यहां पे माइनस दो भी दे दे, प्लस दो की जगह माइनस दो दे दे, माइनस दो दे देगा तो x इक्वल टू माइनस का वन मान लेंगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। लेकिन हमारे पास प्लस का दो है तो x इक्वल टू प्लस का वन मानेंगे। ठीक है, x का मान हमारा वन हो गया, तो जहां पे x है वहां वन रखो और वन की पावर चार पांच कुछ भी हो वन ही रहेगा। प्लस ऊपर वन पहले से है, x की जगह वन और वन की पावर कितनी भी हो वन ही रहेगा। तो वन प्लस वन कितना आंसर हो गया आपका, दो हो गया। पहला ऑप्शन सही। समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि फाइव टू एन वन नौ से विभाज्य है तो एन का मान क्या होगा। एन से कौन सी संख्या कटेगी भाई। यहां पे हमें एन की जगह पे इन चार ऑप्शन में से क्या रखें कि वो नौ से कट जाए। ठीक है, देखिए यहां पे मेरे पास 52 है। ठीक है, मेरे पास क्या है भाई 52, एन और 1, यही तो है। इसमें मैं 9 से डिवाइड दूंगा। अगर मैं 9 से इसको कटाता हूं, ठीक है, नौ पंजे पैंतालीस कट गया, पैंतालीस तो कट गया ना, 52 में से 45 कट गया, बावन से 45 कट गया, 7 बचा। अब 7 में कितना जोड़ूं मैं, एक दो तीन चार पांच, कितना जोड़ूं कि वो 9 से कटने में आ जाए। 7 में कितना जोड़ूंगा भाई, सात में कितना जोड़ूंगा मैं, सात में मैं कितना जोड़ूं भाई, नौ पंजे पैंतालीस कट के सात बचा, सात में मैं कितना जोड़ूंगा, एन की जगह मैं क्या रखूं कि वो नौ से पूरा डिवाइड हो जाए। ठीक है, नौ से कितना डिवाइड है, नौ अट्ठे बहत्तर होता है, तो दो रखूंगा यहां पे, दो तो ऑप्शन में भी नहीं है। अगर मैंने यहां पे दो रख लिया, अगर मैंने यहां पे दो रख लिया तो नौ अट्ठे बहत्तर कट जाएगा, एक नहीं कटेगा, लेकिन पूरा पूरा कटना चाहिए। तो इसके लिए इस तरीके का मेथड इस्तेमाल मत करना, मेथड इस्तेमाल करना आपके पास जो सबसे पहले चैप्टर है, आपके पास सबसे पहले वाला नंबर सिस्टम, उसमें बताया गया है दो से डिवाइड का नियम, तीन से, चार से, पांच से, सभी संख्याओं का बताया गया। तो नौ से डिवाइड का नियम क्या है? नौ से डिवाइड का नियम, जिन संख्याओं का योग, जिन संख्याओं का योग नौ से कटता है वो पूरी संख्या नौ से कटती है। ठीक है, जैसे कि मेरे पास पांच और दो सात, सात हो गया, सात में एक ये हो गया आठ, तो मैं एन की जगह पे एक ले लूंगा तो नौ नहीं हो जाएगा, नौ हो गया, और नौ को विभाज्य करूंगा नौ से तो पूरा पूरा कट नहीं जाएगा, तो मुझे एन के स्थान पे एक लेना है। एन के स्थान पे क्या लेना है, एक लेना है। एन के स्थान पे मुझे क्या लेना है, एक लेना है। अब मैं इसको कटा के देखता हूं, फाइव टू एन वन, ठीक है, यही तो था, एन के स्थान पे मैंने वन ले लिया तो फाइव टू वन वन ये हो गया, डिवाइड करना है नौ से, यही तो हो गया, कटाते हैं चलो, नौ पंजे पैंतालीस, सात बचेगा इकहत्तर हो गया, नौ सत्ते तिरसठ, इकहत्तर में से तिरसठ कट गया तो आठ बचेगा, आठ में एक लगा देंगे तो इक्यासी और नौ में इक्यासी, कटा के नहीं कटा पूरा, बताइए, नौ से पूरा पूरा डिवाइड हो गया, पहला ऑप्शन सही है आपका। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि टू ए बराबर थ्री बी बराबर एट सी हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन कभी भी आ जाता है तो यहां पे आपको नहीं दे रखी है वैल्यू, ए बी सी की वैल्यू नहीं दे रखी, निकालनी पड़ेगी। जैसे आप ए बी और सी की वैल्यू निकालेंगे तो ए के साथ में दो है तो इसका मतलब एक बट्टे दो, बी के साथ में तीन है इसका मतलब एक बट्टे तीन, सी के सामने एट है इसका मतलब एक बट्टे आठ। और अनुपात कभी भी बट्टे की फॉर्म में नहीं होता, अगर दे रखा है तो उसको सही कीजिए। कैसे सही करते हैं, नीचे वाली संख्याओं को एलसीएम लो, आठ तीन दो का एलसीएम आ जाएगा भाई चौबीस, ठीक है, चौबीस एलसीएम आ गया। दो से कटाओ चौबीस को बारह बार में जाएगा, बारह कमल पे एक से करेंगे तो बारह, तीन से कटाएंगे चौबीस को आठ बार में जाएगा, आठ कमल पे एक से करो तो आठ, आठ से कटाओ चौबीस को तीन बार में जाएगा, तीन कमल पे एक से करो तो तीन, यानी कि बारह आठ तीन ये हो गया एबीसी का अनुपात, बारह आठ तीन, बारह आठ तीन, डी ऑप्शन बिल्कुल सही। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, आपको वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करना है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।